हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे paneer ki mithai. बहुत टेस्टी बनती है, यानी kalakand बहुत डिफरेंट तरीके से बनाई है। तो आप देख सकते हैं, पहले हमें एक लीटर दूध लेना है, गरम करके उसको फाड़ना है और उसका पानी निकाल देना है और पानी बहुत पूरा नहीं, थोड़ा सा रहने देना है। अभी इसी दूध पनीर के अंदर हम ऐड करेंगे milk powder and coconut powder. अगर आपका 150 ग्राम्स 150 ग्राम्स पनीर निकला है तो 50 ग्राम यानी 50 ग्राम्स कोकोनट Decicated coconut और 50 ग्राम्स Milk powder ऐड कर देंगे और इसको गैस ऑफ में ही सबको मिक्स कर देना है। अभी अच्छे से मिक्स होने के बाद हम इसको गैस पे ऑन करके स्लो गैस पे इसको mawa होने तक हम इसे कुक करेंगे। जैसे ही इसका mawa कुक हो बन जाएगा, हम इसको निकाल लेंगे एक डिफरेंट प्लेट पे। आप देख सकते हैं mawa ready हो चुका है।
देख सकते हैं सब मिक्स हो चुका है, वाटर सब हो चुका है।
अब हम इसको निकाल लेंगे। अब इसी पैन में हम गुड़ को मेल्ट करेंगे।
अब हम यहाँ।
आप देख सकते हैं इस गुड़ में हम एक टीस्पून ghee डालेंगे। बस पूरी mithai में एक टीस्पून ghee लगेगा। जैसे ही और गैस को स्लो रखना है, नहीं तो गुड़ का कलर चेंज हो जाएगा। जैसे ही गुड़ मेल्ट होना स्टार्ट होता है, पहले हमें गैस को ऑफ कर देना है और अच्छे से इसे कुक करना है। आप देख सकते हैं। और जैसे ही हमारा गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगा, हम इसके अंदर दो tablespoon dry fruit powder add करेंगे। इससे इसका टेक्सचर तो अच्छा होगा ही और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा रिच हो जाएगा। ये टोटली ऑप्शनल भी है। अभी इसके अंदर हम एक टीस्पून elichi भी ऐड की है और पनीर ऐड करेंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ त, यहाँ भी हमारा गैस ऑफ ही है। अभी हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। अभी स्लोली मिला के आप देख सकते हैं mawa फॉर्म हो चुका है। अब हम इसको सारी चीज़ों को सेट होने देंगे। अभी बहुत गर्म है, अच्छे से स्प्रेड करेंगे और ठंडे होने के बाद हम इसे कट करेंगे।
आप देख सकते हैं अच्छे से सेट हो चुका है और अच्छे से शेप भी आ गया है। अब हम इसको पिस्ता की कतरन से इसे डेकोरेट करेंगे और स्पेक्टुला से इसे दबा देंगे ताकि जब हम इसे कट करें तो बिखरे नहीं। सेट होने के बाद, ठंडा होने के बाद ये मिठाई अच्छे से कट हो जाती है। आप देख सकते हैं। किसी भी त्यौहार के लिए परफेक्ट है ये paneer ki mithai. If you like my recipes please like, share and subscribe कीजिए। Enjoy and share my recipes to your family and friends.